हेलो गाइस, आज हम इस WordPress theme development के मॉड्यूल में देखेंगे कि हम अपने HTML page को कैसे कन्वर्ट करते हैं theme के अंदर ले जाके। जस्ट एग्जांपल के लिए हमने क्या किया था, theme को सेटअप किया था, theme की हमने नाम लिखा था, डिस्क्रिप्शन लिखा था, ये सारा काम हमने किया था। तो चलिए पहले देखिए theme को एक्टिवेट करते हैं। एक्टिवेट करने के बाद जो हमारे पास HTML pages पड़े हुए हैं, अभी मैं एक पेज ही क्या करूंगा, कन्वर्ट करके दिखाऊंगा। आगे के पार्ट्स में मैं आपको टेम्पलेट्स बताऊंगा क्या होगा, पेजेस क्या होते हैं, ये सारी चीजें क्लियर कराऊंगा। अभी मान लीजिए कि मेरे पास एक HTML का पेज पड़ा हुआ है, उसको WordPress में ले जाके रखना है और जब मैं ब्राउजर पे अपने WordPress की वेबसाइट को ओपन करूं तो वो पेज मेरा क्या होना चाहिए, दिखना चाहिए। और अगर मैं अभी theme को एक्टिवेट करूंगा और index.php हमने फाइल बनाई थी वो ब्लैंक थी, आप लोग नोटिस करिएगा वो ब्लैंक रख रखी थी मैंने, वो देनी जरूरी है। उसके अंदर हम कोड रखेंगे, उस कोड का डेटा क्या होगा, रन भी होगा। आप जैसे अगर एक्टिवेट कर देंगे तो आपकी index.php file run हो जाएगी। अब लॉजिक ये है, अगर वो रन हो जाती है, चलिए क्लियर है कि वो रन हो जाती है, मगर रन होते कुछ डिजाइन भी तो दिखना चाहिए ना, तो उसके अंदर कोई भी डिजाइन नहीं अवेलेबल है, वो एकदम ब्लैंक पड़ी हुई है। तो अब अपने को HTML page को उसके अंदर लेके जाना है और रख के अपने डिजाइन को सेट करना, और HTML page जो कन्वर्ट होगा वो PHP में अपने को कन्वर्ट करना पड़ेगा। जस्ट एग्जांपल के लिए मान लीजिए मैंने index.html करके फाइल बना रखी है, स्टैटिक डिजाइन बना हुआ है, उसको मैं जाके WordPress में रखना चाहता हूं तो उसको मैं index.php करूंगा, या नहीं करके उसके अंदर का कोड index.php में लाके पेस्ट कर दूंगा जो मैंने फाइल बनाई थी। और दोनों तरीके से आप काम कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे काम करते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए ये एक HTML का टेम्पलेट है जो हमने क्या कर रखा है, बना रखा है। ये देखिए दिख भी रहा है सी ड्राइव में और डेस्कटॉप के ऊपर है। डेस्कटॉप से मैं इसको क्या कर रहा हूँ, यूज कर रहा हूँ। और हमारी जो WordPress की वेबसाइट चलती है वो कहाँ से चलती है, जैम के अंदर, htdocs के अंदर के फोल्डर में। वहां पे हम WordPress को क्या करते हैं, रखते हैं। वहीं पे हम PHP की वेबसाइट बनाते हैं। जो भी हम काम करते हैं अगर बैकएंड का, वो हम htdocs में रख के करते हैं। अब ये फाइल और ये अपनी क्या है, theme है, जिस पे हमने कल क्या किया था, लिखा था। और मैं इस पे क्लिक करता हूं तो ये डिटेल अपने पास क्या हो रही है, दिख रही है। अभी मैं विजिट साइट करता हूं, विजिट साइट करने पे ये अपने पास 2021 theme एक्टिवेट दिख रही है। तो आप पहले सबसे पहले अपनी theme को एक्टिवेट कर दीजिए। यहाँ से मैंने इसको एक्टिव कर दिया। एक्टिव करने के बाद आप विजिट साइट करिए। देखिए विजिट साइट करते ही यहाँ पे ब्लैंक आ गया। ब्लैंक आने का रीजन ही ये है, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। अब ब्लैंक आने का रीजन ये है कि हमारे पास कोई डिजाइन थोड़ी बना है, हमने एक नॉर्मल theme को क्या किया, सेटअप किया। theme को सेटअप करने का मतलब theme के अंदर के पेजेस तो है ही नहीं, उन पेजेस को हम यहाँ पे क्या करते हैं, सेटअप करते हैं। तो मैं आपको एक पेज ही अभी सेटअप करके दिखाऊंगा। आगे के पार्ट्स में मैं और पेजेस को क्या करूंगा, यूज करूंगा और आपको आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोगों को यूज करना है, हेडर फुटर कैसे अलग करना है, उसको इंक्लूड कैसे कराना है, WordPress अपने को कौन कौन से फंक्शंस देता है, ये सारी चीजें क्लियर करेंगे। तो यहाँ पे पूरा लॉजिकल चलने वाला है। हमें फंक्शंस भी देखने हैं, हमें PHP की भी नॉलेज होनी चाहिए, HTML की भी, CSS की, इन सबकी नॉलेज होनी चाहिए, तभी आप इसमें आके क्या कर पाएंगे, सेट कर पाएंगे, अपनी theme को बना पाएंगे। तो आपको दो फंक्शन यहाँ पे देखिए मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से दो फंक्शन है, देख लीजिए। यहाँ पे get template underscore directory underscore URI और एक है ब्लॉग इन्फो में टेम्पलेट अंडरस्कोर डायरेक्टरी। देखिए ये जो दो फंक्शंस है इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है आपके theme तक का पाथ निकालना। आपके theme तक का पाथ निकालने का मतलब है लोकल होस्ट, आपके फोल्डर का नाम, डब्ल्यूपी कंटेंट, theme, फिर जो हमने फोल्डर बनाया था वहां तक का ये पाथ अपने को क्या करेगा, निकाल के देगा। इसको निकालने का रीजन क्या है? क्योंकि जब हम कोड लेके आएंगे, जैसे मैं HTML का कोड लेके आऊंगा, वहां पे जो भी कोड है उसको लेके आऊंगा और मैं ब्राउजर पे रन करूंगा। मान लीजिए index.php को मैंने ब्राउजर पे रन की, तो वो सीएसएस और जेएस की फाइल को नहीं कॉल करने वाला है। आपको वहां पे पाथ दे के उसको क्या करना पड़ेगा, कॉल करना पड़ेगा। जब तक आप उसको पाथ दे के कॉल नहीं करेंगे तब तक आपकी फाइल कॉल नहीं होगी। ये मैं आपको क्लियर कर देता हूं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करते हैं, HTML में जो बने हुए पेजेस हैं सारे लेके आ जाते हैं और मैं आपको index.php को सेटअप करके दिखाता हूँ। देखिए ये अपने HTML के पेजेस हैं सारे। देखिए ये IIP static नाम का फोल्डर है, इसके अंदर सारे पेजेस हैं। मैं इस सबको कॉपी करता हूँ जितने भी पेजेस हैं, और htdocs के अंदर जाता हूँ जहां पे मैंने प्रोजेक्ट को क्या किया था, सेटअप किया था। देखिए WsCube Tech है, WP कंटेंट है, theme है और ये अपनी theme है WP custom theme. अब यहाँ पे चलिए ये तो ऑलरेडी है, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, पेस्ट करता हूँ। इन फाइल्स को नहीं हटाना जो बनी हुई फाइल है। और देखिए index.php जो आपने बनाई थी आप इसको डिलीट कर दीजिए। मैं क्या करूंगा, इस index.html को ही रीनेम करके क्या कर दूंगा, PHP कर दूंगा। इन सबको आपको रीनेम करके क्या करना है, PHP करना है। तो मैं अभी उन फाइल्स पे लॉजिक बताऊंगा, आपको उन फाइल्स पे जाने की जरूरत नहीं है कि ये कैसे कॉल होंगे, ये सारे कैसे कॉल होंगे। अभी अपना मेन लॉजिक है ये index.php की फाइल को कॉल करना। देखिए इसके अंदर पूरा आपके पास HTML का कोड आ गया। जो मैंने HTML कोड करके डेस्कटॉप पे रख रखा था वो कोड आपके सामने क्या हो रहा है, दिख रहा है। अब हमने theme को एक्टिवेट भी कर दिया। एक्टिवेट करते ही ये डेटा भी दिखेगा। देखिए मैं ब्राउजर पे जाऊंगा और ब्राउजर पे जाके यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा तो डेटा भी दिखेगा। अब देखिए डेटा दिख रहा है मगर कोई भी फाइल कॉल नहीं हुई, कोई भी सीएसएस, कोई भी इमेजेस आपके पास कॉल नहीं हुई है। वो कैसे कॉल होगी? हमने theme एक्टिवेट कर दी। एक्टिवेट करते ही मैं आपको क्लियर करता हूं, डेवलपमेंट में ध्यान रखिएगा, जब भी आप theme बनाते हैं तो जैसे ही आप theme को एक्टिवेट करते हैं तो आपकी index.php फाइल सबसे पहले कॉल हो जाती है। अब ये अलग कैसे कॉल होगी, आप इसको अलग कैसे बनाएंगे, index.php पे ब्लॉक का काम कैसे करेंगे, टेम्पलेट्स कैसे बनाएंगे, ये हम आगे क्लियर करेंगे। अभी मैं क्लियर कर रहा हूं कि index.php सबसे पहले कॉल होती है, कॉल हो गई, उसके अंदर का कंटेंट आपके पास कॉल हो गया, क्योंकि मैं सारी फाइल्स को कॉपी करके लाया था। जो मैंने HTML की फाइल रख रखी थी उसको मैं कॉपी करके यहाँ पे लाया था और index.html को रीनेम करके PHP कर दिया, और जो पहले से index.php थी उसको डिलीट कर दिया, क्योंकि मैं ये इस फाइल को यूज करूंगा index.php जो मैंने अभी की है। अब यहाँ पे मेरी CSS कॉल होनी चाहिए, JS कॉल होनी चाहिए, ये सारी चीजें कॉल होनी चाहिए, क्योंकि हमें जो डिजाइन है वो इस टाइप का बनाना है, ये दिखना चाहिए मेरे पास, और ये तो दिख ही नहीं रहा है। अभी नॉर्मल क्या हो रहा है, कंटेंट सारा दिख रहा है। देखिए अगर आप देखेंगे होम अबाउट ये सारा कंटेंट दिख रहा है, मगर कंटेंट का लॉजिक नहीं है ना अपने पास, तो डिजाइन भी दिखना चाहिए ना, यही कंटेंट है, ये डिजाइन दिखना चाहिए। इस डिजाइन को दिखाने के लिए मैं आपको क्लियर करता हूं, इस डिजाइन को दिखाने के लिए आपकी सीएसएस की फाइल यहाँ पे कॉल होनी चाहिए।
आपकी जेएस की फाइल यहाँ पे कॉल होनी चाहिए, आपकी इमेजेस के आगे आपके इमेजेस की फाइल यहाँ पे क्या होनी चाहिए, कॉल होनी चाहिए। ये सारे प्रोसेस कॉल होनी चाहिए। इसके लिए मैंने आपको ये दो फंक्शंस पहले ही बता दिए थे कि ये दो फंक्शंस आपके theme तक के पाथ को क्या करते हैं, रिटर्न करते हैं। theme तक के पाथ को रिटर्न करने का मतलब क्लियर है कि echo get template underscore directory underscore URI का काम होता है आपकी theme का पाथ निकालना। तो पहले हम इन दोनों फंक्शंस की मीनिंग समझते हैं। पहले मैं इन दोनों फंक्शंस का आउटपुट आपको दिखाता हूँ, फिर मैं सीएसएस फाइल को क्या करूंगा, कॉल करूंगा, जिससे आपको ये क्लियर हो जाएगा कि मेरा एक HTML का पेज WordPress में कन्वर्ट हो गया theme के अंदर जाके। देखिए प्रोसेस क्या है, देखिए ये index.php file call हो रही है, क्लियर है। देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, पीएचपी को ओपन करता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ echo गेट टेम्पलेट। अब एक चीज ध्यान रखिएगा, ये जो गेट टेम्पलेट है ये WordPress का फंक्शन है, पीएचपी का फंक्शन नहीं है। अब काम पीएचपी के अंदर ही करना है, पीएचपी स्टार्ट पीएचपी बंद, और उसके बीच में इको आप यहाँ पे लिखेंगे गेट टेम्पलेट अंडरस्कोर डायरेक्टरी और अंडरस्कोर यूआरआई, और यहाँ पे आप बंद करिए और यहाँ पे सेमीकोलन लगाइए। Echo get template underscore directory underscore URI आपको लिखना है। लिखने के बाद मैं ब्राउजर पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। देखिए देखिए रिफ्रेश करते ही यहाँ पे एक एरर आई है। देखिए यहाँ पे कह रहा है कॉल अनडिफाइंड फंक्शन गेट। देखिए अनडिफाइंड फंक्शन होने का एक ही रीजन है कि थोड़ी स्पेलिंग गलत हो गई, आप यहाँ पे सही कर लीजिएगा। देखिए टेम्पलेट की स्पेलिंग गलत है तो मैं यहाँ पे टेम्पलेट की स्पेलिंग को क्या करता हूँ, सही करता हूँ, जिससे मेरा फंक्शन क्या हो जाएगा, कॉल हो जाएगा। और मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ। देखिए रिफ्रेश करते ही ऊपर की साइड नोटिस करिए, ये जो लाइन थी ये अपने को क्या दे रही है, ये लाइन अपने को पूरा theme तक का पाथ दे रही है जो मैंने Custom Theme यहाँ पे बनानी चाहिए और जो मैं बना रहा हूँ। देखिए local host W S cube slash W P content theme W S custom theme, ये अपने theme के फोल्डर का नाम था, वहां तक का पाथ इसने दे दिया। अगर ये पाथ देता है तो आप अपनी सीएसएस को यहाँ पे क्या कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। बहुत सिंपल लॉजिक है, मैं अभी कॉल करके दिखाऊंगा। देखिए और मैं दूसरा फंक्शन बताता हूँ। दूसरा फंक्शन भी सेम आपको देता है, बस फंक्शन का नाम अलग है। यहाँ पे आप लिखेंगे ब्लॉग इन्फो। देखिए ब्लॉग इन्फो में आपको इको कराने की जरूरत नहीं है, ये खुद आपको प्रिंट करके देता है। बस आपको टेम्पलेट डायरेक्टरी यहाँ पे क्या करना है, लिखना है इतना। और टेम्पलेट डायरेक्टरी भी अपने को क्या करेगा, पूरा पाथ निकाल के देगा। तो ब्लॉग इन्फो के अंदर टेम्पलेट डायरेक्टरी कीवर्ड फिक्स है कि ये अपने को theme तक का पाथ क्या करेगा, रिटर्न करेगा। और मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ। देखिए रिफ्रेश करते देखिए ये है अपना इको जो हमने किया था, get underscore template underscore directory underscore URI, और ये जो अपना है ये किससे आ रहा था, ब्लॉग इन्फो के अंदर टेम्पलेट अंडरस्कोर डायरेक्टरी लिखा था। तो इन दोनों ही फंक्शन का आप यूज कर सकते हैं। इन दोनों फंक्शन का काम होता है theme तक का पाथ निकाल के लाना। जो अपनी theme बनी हुई है, जो हम Custom Theme बना रहे हैं, वहां तक का पाथ ये अपने को क्या करने वाला है, रिटर्न करने वाला है। इसका जरूरत क्यों है? इसकी जरूरत ये इसलिए है क्योंकि सीएसएस नहीं कॉल होगी, आपकी इमेजेस कॉल नहीं होगी, आपको उन सारी जगह इसको लगाना पड़ेगा जो भी एक्सटर्नल फाइल्स कॉल हो रही हैं। अब देखिए मैं एक जगह लगा के दिखा देता हूँ, कोई भी एक यूज कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे कमेंट कर रहा हूँ और इसको भी कमेंट कर रहा हूँ।
बस ये आप लोगों को बताने के लिए था कि आपको पता चल जाए कि टेम्पलेट अंडरस्कोर डायरेक्टरी और ब्लॉग इन्फो का काम क्या है, वो आपके theme तक का पाथ कैसे लेके आ रहा है। बहुत सिंपल लॉजिक है। देखिए ये जो सीएसएस फोल्डर है और स्टाइल और सीएसएस है, ये हमने कॉपी करके theme के अंदर रख रखा है और इसको पाथ नहीं मिल रहा तो इसके आगे आप पीएचपी स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करके यहाँ पे लिख देंगे स्लैश लगा के सेम इको, और ये फंक्शन कोई भी एक फंक्शन आप यहाँ पे कॉल कर लेंगे। तो मैं ये फंक्शन यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, कॉल कर रहा हूँ। जैसे ही आप ये फंक्शंस को कॉल करेंगे, जैसे ही ये फंक्शन इसके आगे लगा देंगे तो उसको पता चल जाएगा कि इस theme के अंदर से इस सीएसएस फोल्डर में स्टाइल और सीएसएस को लेके आना है। देखिए WordPress के अंदर आप ये सोच रहे हैं कि सीएसएस फोल्डर पास में और पीएचपी फाइल पास में ये कॉल हो जाएगा, नहीं, आपको theme तक का पाथ इसके आगे देना पड़ेगा, तभी ये सीएसएस फोल्डर को समझेगा। मैं आपको क्लियर कर रहा हूं, इस लाइन का मतलब जो है, ये लाइन क्या रिप्रेजेंट कर रही है, आप जाएंगे एसटी डॉक्स में, देखिए ये लाइन ये रिप्रेजेंट कर रही है कि ये फोल्डर, ये फोल्डर तक का पाथ किसने निकाल के दिया अपने को, echo get template underscore directory, और ये सीएसएस जो है ये फोल्डर है अपना, और स्टाइल डॉट सीएसएस आपकी क्या है, ये फाइल है। तो ये रिप्रेजेंट कर रही है वो लाइन जो मैंने अभी आगे की साइड क्या कर रही है, लिखी है। अब देखिए मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ और आपके सामने डिजाइन का फॉर्मेट थोड़ा अच्छा हो जाएगा, और अच्छा हो भी गया है। यहाँ पे बस इमेजेस कॉल नहीं हो रही है। तो मैंने क्या बोला था, जितनी भी एक्सटर्नल फाइल है, एक्सटर्नल फाइल का मतलब सीएसएस, जेएस, आप अगर कोई फॉन्ट्स कॉल कर रहे हैं या कुछ भी ऐसी कॉल कर रहे हैं जो एक्सटर्नल फाइल्स है जो फ्रंट एंड के लिए काम आ रही है, उन सबके आगे आपको echo get template underscore directory या ब्लॉग इन्फो आपको यूज करना पड़ेगा। मैंने यहाँ पे आपको दिखा दिया कि get underscore template underscore directory को आपने यूज किया तो उसने क्या कर दिया, पाथ को लिया और स्लैश करके सीएसएस और स्टाइल और सीएसएस को कॉल किया तो आपकी सीएसएस की फाइल कॉल हो गई। अब देखिए अगर आपको देखना है कि इसका पाथ क्या है तो आप यहाँ पे कंट्रोल यू करिए, कंट्रोल यू करते ही देखिए यहाँ पे आपको बता देगा कि इस पाथ से इस सीएसएस को उठा रहा है। जब मैं इसको क्लिक करता हूँ तो ये पूरा आपको सीएसएस कॉल होती हुई दिखती है जो मैंने रख रखी है। अब देखिए अब इमेजेस को कॉल करते हैं। इमेजेस जहां जहां इमेज है वहां वहां अपने को ये रखना पड़ेगा। देखिए अब मैं आपको एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूं, क्योंकि मैं एक एक करके ढूंढूंगा तो बहुत जगह इमेजेस अपने को मिलेगी। देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, कंट्रोल एच करके फाइंड करता हूँ। ये सबलाइम का फीचर्स है, मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ, इसका कोड से कोई लेना देना नहीं है। मैं क्या करूंगा, स्लैश इमेजेस को जहां जहां स्लैश इमेजेस है उसके आगे पीएचपी को स्टार्ट करूंगा और पीएचपी को क्लोज करूंगा और यहाँ पे ब्लॉग इन्फो का यूज करूंगा। देखिए और ब्लॉग इन्फो में अपने को क्या रखना है, यहाँ से हम क्या कर देते हैं, लिख ही देते हैं। देखिए यही अपने को रखना है टेम्पलेट डायरेक्टरी। मैं दोनों तरीके से बता रहा हूँ, मैं ये भी तरीका यूज कर सकता हूँ, इसको भी यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, रख सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैंने ब्लॉग इन्फो, देखिए मैंने क्या किया है, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। मैंने इस पाथ को इस पाथ से रिप्लेस कर, कर रहा हूं मैं। देखिए मैं रिप्लेस करता हूं तो हर जगह जहां जहां इमेज है ये आगे की साइड क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। अब इमेजेस को भी अपना पाथ मिलना क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। देखिए मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ और आपकी इमेज भी क्या होगी, डिस्प्ले होगी।
तो ये देखिए आपका HTML page क्या हुआ, WordPress theme के अंदर आके कन्वर्ट हो गया है। डायनेमिक की बात नहीं कर रहा हूँ, डायनेमिक हमने नहीं किया इसको, हमने HTML page को यहाँ पे बस आके कन्वर्ट किया है कि ये कॉल कैसे हुआ, सीएसएस कैसे कॉल होगी, जेएस कैसे कॉल होगी, ये सारी चीजें हमने क्या की हैं, क्लियर की हैं। तो अभी के पार्ट में ये क्लियर हो गया होगा आप लोगों को कि मैं अगर कोई HTML page को WordPress की theme के अंदर लेके जाता हूं तो क्या करना पड़ेगा, रीनेम करके पहले पीएचपी, और टेम्पलेट्स की बात नहीं कर रहा हूं, पेज की बात नहीं कर रहा हूं, मैं इंडेक्स की ही बात कर रहा हूं अभी। उसके अंदर आप सीएसएस को कैसे कॉल करेंगे, echo get underscore template underscore directory underscore URI function को यूज कर सकते हैं, वहां पे इको करना पड़ेगा। और ब्लॉग इन्फो को यूज कर सकते हैं, ब्लॉग इन्फो में आपको राउंड ब्रैकेट के अंदर टेम्पलेट अंडरस्कोर डायरेक्टरी क्या करना पड़ेगा, पास करना पड़ेगा, जिससे वो पाथ को यूज करे। और इस प्रोसेस से आप HTML page को WordPress के अंदर क्या कर पाए, कन्वर्ट कर पाए। तो अभी के पार्ट में क्लियर है कि हमने ये इंडेक्स डॉट पीएचपी को कैसे सेट किया WordPress की theme में ले जाके। Thank you so much guys.